असलाम वालेकुँड मैं आज आपको गोश का अचार कैसे बायाना बता रही हूं इसके लिए एक खिलो गोश ले ना इसको अच्छे से बॉश रहे कर चुटे चुटे बूटियां माना देना इस तरह कैसे देखिए न के च्छटे चूटे बूटियां मैं एक गोश के चुट हाफ टीस्पून हल्दी लो वन टीस्पून अद्रक्लेशन लेना अब इसको पूरों को अच्छा मिक्स तेके कुकर लगा देना इसको देखो अच्छा मिक्स कर दी में आप कुकर का ढगा के 15 मीट तक पका देना इसको अब जाए बीट में पके बाल में से पंजा मिट पक गया बाल में से चुल्दा बन कर दो गोश गिल गया ये पुरा अच्छा फिफ्टीन मिन्स टक रखी तो गोश अच्छा गिल गया देखिया अब क्या करना एक कड़े में तेन दालो पांच चमचे तेल दालो तेल को अच्छा गरम हो गया में से गोश डालो उसके इंदर तेल अच्छा गरम हो गया इसमें अब दो चमचे जीरा दालो बगार के लिए तड़के के लिए इसमें पांगी दालो अब देखिया कर या पाग भीदाल रहे हुं है बगार में झादलो अब ठडका हो गया त Dr. Q roughly माईंगे , इसके इंदर गोष्ट दिरें अब पानि बढहें जो पनी राधות बढ़ यह पूरा इसके बढ़ इसके इंडिगिण दने तक अपना अपना फोछ पका स्व advances क्या करना अपनिल में जब दो चम्याध Newman 2 experiencing 2 tablespoons 1 teaspoon दनीया पॉडर 1 teaspoon जीरा पॉड़र और इसमें नम्मक भी दालना है नम्मक गोश मे दाले थैं अपता इसमें नम्मक नहें दालना है नम्मक दाल लिया थे अपने हिसाब से इसमें नम्मक नहीं दालना है सिर्फ लाल मिच्छी जीरा पॉडर धनिया पॉडर और राया पॉडर वन टी स्पून राया पॉडर राया को भूल लेके पीस लेना अब इस सब को अच्छे से मिक्स कर लेना अब इसमें 5 लेसन के उपिसे डलना देखे 5 लेशन के पीसें है कलियं के earn के इसके अंदर पीस के लेशनकों करूे 5 लेशन के पीस के मिन्ची में मिलाना इसमें लेशन भी पीस के लाल दे है पन अभी फूरे पाउडर को इसके ज़र मिक्स कर देना अच्छे से यह पूरों को अच्छे से मिक्स कर देना यह पौडर अलग रख दिया मिस उसके बाद आप अब लिंबू लेना है कि मेडियम से इसके लिंबू पांचली में अगर आपको और होना है इसके पांच लिंबू को अच्छा इसका जूस निकाल देके साइड में रख लो पांच लिंबू मीडियम से अगर आप और खटा पसंद करें तो और एकी भी आप दाल ले सकते पांच के जगे पर छे भी दाल ले सकते आपकी मर्जी गोश देखो अच्छे से सुख गया गोश अच्छा पूरा सुख गया पानी थोड़ा भी नहीं है इसमें देखो आप पूरा सिम कर देना चुल्ले को चुल्ले को पूरा सिम करके उसके बाद सिम में पकाना मिर्ची दाल के एक पांच मिट को आसा पकाना पांच मिट इसको देखो आसा पकाना सिम पेच पकाना उसके बाद लिंबू का जूस दाल देना आप देखो पांच मिट तक ऐसा हिला कि मिर्ची जल की अपनी कमधिर्एं तो आप यूह को यह लिंबी निमबु का जूश है यह दो गोश में मिर्च निकाल देना है इसके अच्छेे से यह सिम पेज रखके दालना पूरा लिम्बू का जूस दाल देना इसके अंदर लिम्बू का जूस दाले वा मैसस को अच्छे से हिलाओ अगर आपको तेल कम दिख रहा तो एक अलग पैन में तेल गरम करके इसमें मिला दो एक चार-पांच मिल्ट तक हिलाओ लिम्बू दाले बनने से भी जारत तक नहीं लाना ने तो मिर्ची लिम्बू सब जल जादा तो इसके आसे चार-पांच मिल्च पकाना मिच्ची दाले हम से एक 4-5 मिनिट और लिमू दाले में से फिर 4-5 मिनिट देखिए आप 4 मिट के बाद चुला बन कर दो और आपको तेल की जरुद पड़ी तो आप तेल इसमें और दाल सकते गरम करके अलग पैन में वो तेल इसमें दाल देना अब देखिए लिमू दाले में से 4-5 मिक पकारी लेको में अच्छे से पक गया अगर आपको तेल होना है तो तेल पैन में गरम करके दाल तो दाल सकते अब पीश इसमें दालना अलग पैन में तेल गरम करके दालना देखिए 12-13 बार बोल रही हूं कच्ची बुवाती ने तो तेल गी फिर अलग पैन में गरम करके दालना तेल इसके अंदर अब यह हो गया और सिम पे चार मिनिट हो गए मैं चुला आफ कर दे रहे हूं अब देखो गोश खाके यह देखिए अपा गोश का अचार बनके तईयार हो गया अब इसको तोड़के देखीगे अपन देखो कि तो अच्छा सॉफ्ट तोड़े गया एक यह बार में अच्छा गल गया आप इसको खाके देखीगे बिसमिल्ला जबरदस बना है माशाला पुत अच्छा टेस्टी हुआ ला जवाब हुआ खटा खटा अच्छा अगर आपको लिम्बू की जरुद पड़ी तो आप लिम्बू पर से और दाल सकते हैं लाइक और सब्सक्राइब करना मत भुलिए एक बार आप भी ट्राइ करके देखी घर में गोश का अच्छा बना के अल्ला हाफिस